Short Time and Tricks के Part 57 में आपका सोगा थे और इस वीडियो में पर वातेंगे Time and Work के उपर एक Short Tricks जिस ट्रीक के मदद से Time and Work के उपर इस टाइप questions के अंसर आप बहुत है असन्ड से Short Time के अंदर निकल सकेंगे और इस वीडियो के Last में होगा आपके Practice के लिए Two Questions इस Questions के आंसर आपको खुद निकलना है जो कि इस वीडियो के चीक के मदद से इसी टाइप के questions होगा तो चलिए अट फस्ट्रीक देखने से बहले ट्रीक का questions क्या है देख लेते हैं और यह पर question है कि Three men या फिर Six women किसी काम को 16 days में complete कर सकते हैं यह पार देखिए, 3 men 16 days में किसी काम को complete कर सकते हैं, या फिर आप कह सकते हैं, 6 women उसी काम को 16 days में complete कर सकते हैं, देन आपको पूछे आ जोगे कि 12 men and 8 women उसी काम को complete कर पाएंगे कितना देन में, और यह पार option देखिए, तो simply देखिए, इस type questions का trick क्या है, देखिए, 3 men को माल लिजी A, 6 women को माल लिजी B, तो A men and B women किसी काम को D days में complete कर सकते हैं, देन 12 men, जो कि A on men and B on women उसी काम को complete कर पाएंगे, और यह पार trick है, जो कि D upon A on upon A plus B on upon B days में, और इस trick कॉप इस तरह से भी लिख सकते हैं, देखिए, D into A into B upon A on B plus B on E days में, तो simply देखिए, दोनों trick equal हैं, जो कि किसी भी एक trick के मदद से आप answer निकल सकते हैं, जो कि, देखिए आपार, D का हैं, जो कि 16 days, तो 16 put कर लिजी हैं, आपन A1 आपन A, A1 12, 12 आपन A कितना, जो कि 3, plus B on 8, आपन B 6, आपन 16 आपन, आपन, जो कि LCM होगा 6, आपन 24, प्लास, जो कि 8 होगा, जो कि 16 into 6, आपन 24 plus 8 कर लिजी है, जो कि 32, आपन 16 into 2, 16 into 2, 32, 2 into 3, 6, जो कि 3 days, और इसमें भी जो कि A, B, and D, A1, B1 का मान पूट करके आप answer निकल सकते हैं, जो कि आपका answer होगा, 3 days, जो कि option B, आपका answer, तो चलिए इसी trick के ओपर और एक question solve करके दिखाते हैं, और यह आपास second question देखें, जो कि D, 12 men, या फिर 24 boys किसी काम को 66 days में complete कर सकते हैं, तो पुछे जो कि 15 men and 6 boys उसी काम को complete कर पाएंगे, और यह पर option देखेंगे, सिंपली देखें, यह आपर A, B, A men, B boys किसी काम को D days में complete कर सकते हैं, A on men and B two boys उसी काम को complete कर पाएंगे, जो कि D upon A on upon A plus B on upon B days में, या फिर आप इस ची को इस तरह से लिख सकते हैं, जो कि D into A into B upon A on B plus B on A days में, तो चलिए इसी टीक से solve कर के दिखाते हैं, चलिए D, जो कि 66 into A, 12, B, 24, आप़ोन A on B, A on, A on यहापर 15, B 24, 15 into 24 कार लिजिया, जो कि 360 होगा, plus B on A, जो कि B on A यह आपका होगया, यह होगया, स्वारी, यह पर B on, So B on 6 into 12, जो कि 72, यह पर कल्कुलेशन कीजिया, जो कि आपका होगा, 66 into 12 into 24, आपोन यह पर add करेंगे, 432, और यह पर कल्कुलेशन कीजिया, जो कि 44 होगा, 44 days, आपका answer, जो कि option B, So, अगार एक वीडियो अच्छा लगे, या फिर आप मुझे support करना चाते, तो इस वीडियो को like and share करना ना भूलेगा, वाल यह पर finally, आपके practice के लिए 2 questions, वीडियो को at first pause कर लिजे, इन दोनो questions के answer निकालने की कोशिच किजिया, then आप मुझे comment कर सकते के इन दोनो questions के answer क्या है, So, thank you so much for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में,